Hello friend, welcome to EAZYTRONIC. आज के इस tutorial में हम लोग 3D design का यूज़ करके Water Glass बनाएंगे। अगर इस फ्री online Web Browser में आपको आईडी रजिस्टर करने में प्रॉब्लम हो रही है तो हमारी Introduction Of TinkerCad for 3D Design, जिसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे दिया, उसमें सारी डिटेल हमने दी है कि कैसे आईडी आपको रजिस्टर करनी है, आप उसको देख के रजिस्टर कर सकते हैं। इसी Project को हम लोग न्यू Project करेंगे तो सबसे पहले हम लोग TinkerCad पे क्लिक करेंगे, फिर ये 3D design पे हम लोग क्लिक करेंगे, क्रिएट न्यू डिज़ाइन। ये हमारी न्यू डिज़ाइन खुल गई है। ये हमारा वर्क प्लेन है, तो हमें Water Glass बनाना है तो उसके लिए हमें सिलेंडर का यूज़ करेंगे। तो हमने एक सिलेंडर ड्रैग एंड ड्रॉप कर लिया यहाँ पर। इसी तरीके से देखिए सिलेंडर की हम लोग लेंथ और ब्रेथ को सेट करेंगे। यहाँ पे क्लिक करेंगे, देखिए आप डायरेक्ट स्क्रॉल भी ऐसे कर सकते हैं तो भी ये बढ़ सकती है, आप यहाँ राइट भी कर सकते हैं। जैसे हमने लिख दिया 40 लेंथ 40 ब्रेथ। इसी तरीके से हम यहाँ से हाइट को कर सकते हैं। हाइट के ऑप्शन में इस पर आप क्लिक करके हाइट दिखा रहा है, आप इसको स्क्रॉल कर दें या आप यहाँ पे टाइप भी कर सकते हैं। हमने 45 जैसे हाइट दे दिया इसकी, ये 45 हाइट होगी। अब देखिए इसी ग्लास के अंदर अब हमें ग्लास बनाना है। ग्लास के अंदर बीच में होल होता है तो इसमें हमें बीच में होल करना है। होल करने के लिए हम लोग सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से डुप्लीकेट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। क्लिक हो गया। इसी तरीके ये ब्लैक डॉट आपको दिख रहा है, इस प्लेन को सरफेस से ऊपर ले जाने के लिए ये डॉट का यूज़ किया जाता है। इस पर आप क्लिक करके जब आप ऊपर करेंगे तो हमारा सरफेस देखिए यहाँ बता रहा है कि फोर एम एम हमारा सरफेस से वर्क प्लेन से ऊपर हो गया है। देखिए हमने जो डुप्लीकेट जो बनाया था उसको हमने ऊपर निकाल दिया। इसके अंदर डुप्लीकेट वाले की हम साइज़ कम कर देंगे, लेंथ ब्रेथ कर कम कर देंगे। जैसे डुप्लीकेट की हम कर देते हैं थर्टी थर्टी थर्टी, यहाँ पे थर्टी। देखिए पहले वाले ग्लास की फोर्टी ब्रेथ थी, फोर्टी फोर्टी थी, इसकी थर्टी थर्टी है। अब यही थर्टी थर्टी अगर हम बीच में कट कर देंगे इस ग्लास के, इस ग्लास में बीच बीचों बीच में रख के अगर हम कट कर देंगे तो हमारा होल हो जाएगा। अब देखिए हम हाथ से तो ऐसे रख नहीं सकते, कहाँ पे रखेंगे, वो आगे पीछे हो रहा है, एक्यूरेसी नहीं आ पा रही है। तो इसके लिए हम लोग दोनों को सिलेक्ट करेंगे। ये हमने सेलेक्ट कर लिया दोनों को, फिर यहाँ अलाइन का ऑप्शन आता है, ये अलाइन पे क्लिक करेंगे ये ऑप्शन आ गया। आपको मिडिल पे रखना है तो इस पर डायरेक्ट क्लिक कर देंगे तो हमारा ये मिडिल का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करेंगे तो ऑटोमेटिक हमारा मिडिल पे आ जाएगा ग्लास। हमारा ग्लास हमारा मिडिल पे आ गया, एक्यूरेसी आ गई है।
अब हम लोग क्या करेंगे, ये कम साइज़ वाले को अंदर, इसके अंदर होल कर देंगे। तो हम लोग क्या करेंगे, इस पे होल पे क्लिक करेंगे तो ये हमारा होल हो गया है। अब इसको थोड़ा नीचे करेंगे, ये हमारा कितने एम एम पे रखा है, सेवनटीन एम एम पे। तो हम कितने रखेंगे ग्लास की बेस हम रखेंगे फाइव एम एम, नीचे कर दिया यहाँ, मतलब ग्लास सरफेस से जो हमारा ग्लास बनेगा सरफेस से पाँच एम एम तक ग्लास रहेगा, मतलब सॉलिड रहेगा। अब ये हमने होल को इसके अंदर डाल दिया है। अब होल का कट करना है, सॉलिड में होल को कट कर देंगे तो हमारा ग्लास बन जाएगा। तो सिंपली दोनों को सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने का एक दूसरा तरीका ये है कि आप इस पर क्लिक करके दूसरे ऑब्जेक्ट शिफ्ट दबा के दूसरे ऑब्जेक्ट पे क्लिक कर लेंगे। जब ये दो ऑब्जेक्ट, जब दो ऑब्जेक्ट क्लिक होंगे, सेलेक्ट होंगे, तभी ये ऑप्शन खुलेगा। याद रखिए कि जब सेलेक्ट होंगे तभी ऑब्जेक्ट जो है ऑप्शन खुलेगा। देखिए ये क्या है, ग्रुप करने का है। अब हम ग्रुप कर देंगे तो बीच में कट हो जाएगा। देखिए सिंपली हमने क्लिक किया ये ग्रुप में, अब ये देखिए हमारा होल हो गया है, ये हमारा सिंपल ग्लास बन गया है। ये देखिए आप यहाँ से स्क्रॉल करके चारों तरफ से देख सकते हैं। देखिए नीचे सॉलिड है, ऊपर से देखिए होल आपको दिख रहा है। इसी तरीके से हम लोग रोटेट करके देख लेंगे। देखिए एक ये ऑप्शन आ रहा है रोटेट का। अब यहाँ पे क्लिक करके सिंपली यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये रोटेट का ऑप्शन आया आपका, ये हम रोटेट कर सकते हैं। जैसे 90 यहाँ टाइप भी कर सकते हैं, 90 आप टाइप कर दीजिए तो 90 हो जाएगा। इसी तरीके दूसरा ऑप्शन हमारा रोटेट करने का ये ऑप्शन है, तो हम लोग इस तरीके ऑपरेट करा सकते हैं। ये देखिए 90 डिग्री पे रख सकते हैं। इसी तरीके से हम लोग इसको स्टैंड कर सकते हैं। एक ये ऑप्शन आता है, फिर से हम लोग इसको 90 डिग्री पे सीधा कर देते हैं। ये तीन ऑप्शन देख लिए। अब हम लोग इस पर टाइप नाम लिखेंगे, टेक्स्ट लिखेंगे तो टेक्स्ट के ऑप्शन में जाएंगे हम लोग, स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे टेक्स्ट का ऑप्शन है। सिंपली टेक्स्ट पे सिलेक्ट करेंगे, ड्रैग एंड ड्रॉप कर देंगे, ये हमारा टेक्स्ट आ गया। इसको हम लोग 90 डिग्री अप करेंगे तो देखिए यहाँ पे आ रहा ऑप्शन, तो यहाँ पे हम क्लिक करके यहाँ पे 90 कर देंगे। अब इसी तरह देखिए ये हमारा सरफेस के नीचे है, वर्क प्लेन के नीचे है, तो हमने बताया थे ब्लैक डॉट से आप सरफेस के ऊपर कर सकते हैं। और यहाँ पे देखिए वैल्यू भी आती रहेगी।
हमारा सरफेस से कितना ऊपर जा रहा है, ये फोर एम एम ऊपर चला गया। ये देखिए ज़ीरो पे कर देंगे तो हमारा सरफेस पे आ गया। अब हम लोग इस पर टाइप करेंगे। टाइप करने के लिए इस पर क्लिक करेंगे तो ये ऑप्शन खुल गया। यहाँ पे हम लोग कुछ भी टाइप करेंगे, जो आपको टाइप करना है। हम ई एस लिखेंगे, ई एस। अब इसी को हम लोग इसमें ग्रुप कर देंगे सेलेक्ट करके। इसको थोड़ा सा अप करेंगे और इसकी साइज़ थोड़ा कम कर देंगे क्योंकि साइज़ बहुत बड़ी है, हमारा ग्लास छोटा है। अब इसी को हम लोग ग्लास पे रख देंगे। ग्लास के अंदर इसको पीछे करेंगे थोड़ा सा। इसी तरीके से हम देखिए यहाँ पे इसको और बाहर भी कर सकते हैं। ये चीज़, ये हमने जो लिखा है थोड़ा सा उभरा हुआ रहेगा। और अंदर करना चाहते हैं इसको और थोड़ा सा अंदर कर दीजिए। ये देखिए अंदर हमारा नहीं जा रहा है। ये हमारा ई एस देखिए साइड से देखिए थोड़ा सा उभरा हुआ ई एस लिखा हुआ है। इसकी और, और थिकनेस ज़्यादा करना चाहते हैं तो और कर सकते हैं। अब ये हमारा ग्रुप नहीं हुआ है। अभी देखिए दोनों अलग-अलग हैं, तो हम लोग इस दोनों को सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद सिंपली ग्रुप कर देंगे। ग्रुप पे क्लिक करेंगे, ये हमारा ग्रुप हो गया। इसी तरीके से अगर हम इसका कलर चेंज करना है तो सिंपल इस पर क्लिक करके सॉलिड पे क्लिक करेंगे, यहाँ से कोई भी कलर आप ले सकते हैं। अभी हम जूम करके देखते हैं। ये देखिए जूम करके आप चारों तरफ से आप इसको टॉप, फ्रंट, बैक हर तरफ से 3D डिज़ाइन दे सकते हैं। अब इसी के हम लोग एक्सपोर्ट में जाके एस टी एल फाइल को सेव कर लेंगे और अपने 3D डिज़ाइन सॉफ्टवेयर में डाल के प्रिंटर से इसको निकाल सकते हैं। प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए ताकि जो भी नेक्स्ट वीडियो हम बनाएं उसका नोटिफिकेशन आप लोगों के पास हो आ जाए। हमने TinkerCad में 3D डिज़ाइन भी स्टार्ट कर दिया है, Circuit Design भी और स्क्रैच प्रोग्रामिंग भी कर रहे हैं। आने वाले वक्त में हम आर्डिनो की हार्डवेयर प्रोग्रामिंग भी करना स्टार्ट करेंगे। Please like share and subscribe. Thank you.